आचार्य विष्णुगुप्त और चाणक्य अपनी मंडल थ्योरी में बताते हैं कि दो बड़ी पड़ोसी ताकतें आपस में कंफ्लिक्चुअल रिलेशनशिप में होंगी, कंपीट कर रही होंगी, उनके आसपास एक तीसरा देश भी हो सकता है जो अपने आप को उदासीन प्रोजेक्ट करे, न्यूट्रल प्रोजेक्ट करे। लेकिन मान मत लीजिएगा कि हमेशा न्यूट्रल रहेगा, क्योंकि दूसरा देश हमेशा प्रयास कर रहा होगा इसको अपनी फेवर में करने के, और अगर ऐसा हो गया तो आपके स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट कॉम्प्रोमाइज हो जाएंगे। तो मानकर चलिएगा कि यह शतरंज के एक बिसात है जिसमें हर एक चाल पर नजर जरूरी है। Welcome to this topic. जानते हैं India versus China in Nepal. आप में से अगर कोई मुझसे जुड़ना चाहता है, this is my Instagram handle, I will be more than happy to help you out. अगर कभी कोई डाउट होता है, वीडियो अपडेट्स भी मिलती रहती हैं वहां पर। ये पीडीएफ आपको यहां पर मिल जाएगी, जो टेलीग्राम ग्रुप है। बैकग्राउंड में चलते हैं, सबसे पहले ज्योग्राफी देखते हैं। Nepal is sandwiched between India and China, जो कि ग्लोबल लेवल पर बड़ी पावर बनने के लिए कंपीट कर रहे हैं। इतिहास में देखें तो नेपाली क्षेत्र के संबंध चाइना और India दोनों से पाए जाते हैं, हालांकि India के साथ ज्यादा, क्योंकि ज्योग्राफी हमारे फेवर में है, सहूलियत है आने जाने की। रोटी बेटी का रिश्ता आपने सुना होगा, पीपल टू पीपल रिलेशन एक स्ट्रेंथ मानी जाती है, यानी कि व्यापार के लिए, रिश्तों के लिए लोग आसानी से कनेक्ट करते हैं। किंग पृथ्वी नारायण शाह, जिन्होंने Nepal की स्थापना करी, Nepal की स्थापना मतलब छोटे छोटे प्रिंसिपैलिटीज होते थे हिंदू, किंग पृथ्वीराज शाह ने उनको यूनिफाई किया और उस समय पर जो गढ़वाल कुमाऊं रीजन है, जो आज उत्तराखंड का पार्ट है, ये भी Nepal का पार्ट होता था। एंग्लो Nepal वॉर होता है, उसके बाद ट्रीटी ऑफ सगौली होती है और फिर गढ़वाल कुमाऊं रीजन ब्रिटिश India का पार्ट बनता है, बाद में India उत्तराखंड का पार्ट बनता है। आजादी के बाद भारत और Nepal के संबंध और बेहतर होते हैं, फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन होती है। भारत कितनी सारी सहूलियतें देता है Nepal और Nepal के लोगों को, जिससे कि साउथ एशिया में Nepal and India should stand together as one pillar. लेकिन 1970s में किंग बीरेंद्र का रुख चेंज होता है। वो कहते हैं कि Nepal एक जोन ऑफ पीस है। आप में से कई लोग कहेंगे इसमें कौन सी गलत बात बोल दी उन्होंने, जोन ऑफ पीस तो अच्छा है। अरे इससे इंडिकेशन देखिए क्या है। वो कह रहे हैं कि अब न्यूट्रल है, इससे पहले अलाइन थे टुवर्ड्स India, लेकिन अब न्यूट्रल है। तो न्यूट्रल होने से India को क्या नुकसान है? India एक्सपेंशनिस्ट पावर नहीं है, लेकिन चाइना एक्सपेंशनिस्ट पावर है। ये बात 1970 में कही जा रही है। 1962 में हम ऑलरेडी इंडो चाइना वॉर देख चुके हैं। हम नहीं चाहते कि ऐसे में Nepal के पास कोई मौका हो या Nepal को यूज कर ले चाइना, राइट। न्यूट्रल आपने बोल दिया, लेकिन चाइना कुछ ना कुछ आपके साथ ऐसे ऑफर्स आपको देगा, आपको अपनी तरफ कर लेगा, तो हमारे लिए कॉम्प्रोमाइज हो जाएगी सिचुएशन। तो ऐसे में India अपोज था इसके, लेकिन चाइना फेवर में था, तो चाइना के लिए तो बेटर ही था ये।
अब इसमें जो मोनार्की वर्सेस डेमोक्रेसी है ये भी एक एंगल है, क्योंकि एक बड़े पार्ट हिस्ट्री में अगर हम देखें Nepal की तो वो एक मोनार्की रहा है, राजतंत्र रहा है, लेकिन भारत लोकतंत्र रहा है। तो हमने जब वहां डेमोक्रेसी की आवाज उठनी स्टार्ट हुई तो हमने उसको सपोर्ट किया। ऐसे में जो Nepal के कुछ पावरफुल लोग थे, एलीट थे, वो India के खिलाफ हो गए। हालांकि पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट ये हमारी स्ट्रेंथ रहा है, और साथ में जो इंडियन आर्मी है उसमें गोरखा रेजिमेंट में कितने सारे जो गोरखास हैं वो आज भी Nepal में रहते हैं। इंडियन आर्मी का तो काठमांडू में अलग से एक हेडक्वार्टर है specifically for rehabilitation and pension related services of these people who are living in Nepal. So they have done great service for the Indian Army और Indian security. Hinduism and Buddhism ये हमारी सॉफ्ट पावर रहा है, यानी कि रिलीजन एक सॉफ्ट पावर रहा है India Nepal के रिलेशन में। लेकिन क्योंकि टॉपिक आज का है India versus China in Nepal, तो चाइना देखिए क्या कर रहा है। चाइना कन्फ्यूशियस सेंटर स्टेब्लिश कर रहा है Nepal में, यानी कि चाइना हमारी सॉफ्ट पावर को काउंटर कर रहा है। कन्फ्यूशनिज्म जिसका ओरिजिन चाइना में हुआ, चाइना कह रहा है जरा इसकी बात भी तो सुनिए, जरा इसको भी तो आत्मसात करिए। अगर आपके जीवन में सुख शांति समृद्धि कन्फ्यूशनिज्म से आती है तो उस तरफ क्यों देख रहे हैं, और अगर आप इस तरफ देखने लग गए तो फिर हमारे साथ संबंधों को और बेहतर करिए। अगर आपकी सरकार चाइना के साथ कुछ और बेहतर करती है तो सरकार को सपोर्ट करिए। तो ये सॉफ्ट पावर को इस्तेमाल कर रहा है चाइना। साथ में चाइना की जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसके बेहतर संबंध हैं नेपालीज कम्युनिस्ट पार्टी के साथ। साथ में जो मिस्टर केपी ओली हैं उनका तो झुकाव चाइना के साथ जग जाहिर रहा है। 2015 में जब Nepal ने अपना एक नया कॉन्स्टिट्यूशन जारी किया तो वहीं की एक जनसंख्या का भाग मधेशी पॉपुलेशन इस डेवलपमेंट के खिलाफ हो गई। तो यानी कि वहां पर लोग सड़कों पर थे। भारत की तरफ से जो ट्रक्स की आवाजाही रहती है, भारत ने उस पर रोक लगा दी कि भाई हमारे जो ट्रक्स वहां जा रहे हैं ऑयल लेकर, अदर एसेंशियल सप्लाईज लेकर, तो उनको भी खतरा हो सकता है। लेकिन Nepal का कहना था कि भारत ने जानबूझ कर करा है जिससे कि जो ये ट्रबल्स हैं ये एस्केलेट हो जाएं, क्योंकि केपी ओली की सरकार चाइना की तरफ झुकाव रखती है तो भारत उनको एक लेसन देना चाहता है, इस वजह से ऐसा किया है। ये कार्टून से आपको दिख रहा होगा, see will you obey me, क्यों? क्योंकि अगर ऐसा नहीं किया तो आपके यहाँ क्राइसिस आ जाएगा, पॉलिटिकल क्राइसिस है, इकोनॉमिक क्राइसिस आ जाएगा। और ऐसा हुआ भी, क्योंकि जैसी सप्लाई रुकी गई तो जाहिर सी बात है वहां पर प्राइस बढ़ गए, तो जनता और ज्यादा भड़क गई। Nepal imports almost all of its oil through India, क्योंकि लैंड लॉक्ड कंट्री है और लैंड लॉक्ड में भी दो तरफ से है, चाइना और India की तरफ से, लेकिन जो एक्सेसिबिलिटी है वो India की तरफ से ज्यादा है। तो ऐसे में टेंशन जो है बढ़ गई। अब टेंशन बढ़ गई तो अब Nepal ने चाइना की तरफ देखा।
तो Nepal ने कहा कि अब तक तो हम देख रहे थे, अब देखिए आगे आगे होता है क्या। तो India ने कहा चलो देखते हैं आगे आगे क्या होता है। चाइना ने पोस्ट किया कि देखो अभी तक आपने देखा ल्हासा तक बहुत अच्छी रोड एंड रेलवेज हो गई है, हमने सर्वे भी स्टार्ट कर दिया है। 2008 में ये प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ था, फिर बीच में रुक गया था। 2015 में जब ये ब्लॉकेड हुआ तो चाइना ने कहा अब हम खुलकर खेलेंगे, यानी कि हम ट्रांस हिमालय रेलवे स्टैब्लिश करेंगे जो कनेक्ट करेगी केरुंग से लेकर काठमांडू तक। याद करने का तरीका के के याद कर लीजिएगा निमोनिक, केरुंग से लेकर काठमांडू। लोकेशन भी दिखा देते हैं आपको, ये है केरुंग, यहां है काठमांडू। चिंता का विषय ये है, ये प्रोजेक्ट फाइनली एक्सटेंड होकर लुम्बिनी तक आ रहा है। लुम्बिनी यानी कि India Nepal के बॉर्डर तक आ रहा है। अगर फ्यूचर में Nepal ज्यादा झुक गया चाइना की तरफ, चाइना ने कहा गॉडफादर मूवी की तरह I am going to give you an offer which you can't refuse. अगर ऐसा ऑफर देख लेकर उस तरफ हो गया तो यहां तो एक और फ्रंट खुल जाएगा India के लिए लड़ाई का, राइट। तो ये हमारे लिए स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट है कि ऐसा ना हो। तो यहां पर केपी ओली जी मिले थे शी जिनपिंग से कि सर अब हम अपनी डिपेंडेंस को India से खत्म करना चाहते हैं। खत्म तो ज्यादा शब्द हो जाएगा, यानी कि कम करना चाहते हैं। तो शी जिनपिंग ने कहा मैं तो कब से एडवाइस कर रहा था आपको, अब हम हैं आपके साथ। अब कितने हम हैं वो आपके साथ, जरा अभी हम उसके बारे में बात करेंगे। ये आप देख रहे हैं Nepal और चाइना का border, trucks carrying imported Chinese goods cross over from Kerung to Rasuwagadhi, यानी कि चाइना का जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है उसका पार्ट है Nepal, बीआरआई का। India बीआरआई का पार्ट नहीं है, लेकिन Nepal बीआरआई का पार्ट है। तो उसका जो फर्स्ट स्टेप है उस तरफ काम स्टार्ट हो गया है और Nepal को जाहिर सी बात है इससे फायदा होगा, अब वो उस तरफ से भी ट्रेड कर पाएगा। Nepal is asking China both to build and invest in a number of major hydro power projects. अब इसमें होता है क्या, जरा देखिएगा। दो प्रोजेक्ट जैसे वेस्ट सेती और बुंदी गंडकी प्रोजेक्ट, साथ में वो कह रहा है कि आप हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट भी बनाइए और साथ में ट्रांसमिशन लाइंस भी डालिए। चाइना ने कहा अच्छा ठीक है करते हैं, लेकिन चाइना ने जो ऑफर दिया, चाइना ने कहा कि हम कर तो देंगे लेकिन 75% हम इन्वेस्ट करेंगे, 25% आप पैसा लाइए, वो आपकी फंडिंग होगी। Nepal ने कहा अच्छा ऐसा ही होगा तो चलो हम कोशिश करते हैं 25% फंड्स को अरेंज करने की, लेकिन ये जो 25 रिमेनिंग फंड्स थे ये Nepal अरेंज नहीं कर पाया। तो Nepal ने फिर चाइना से ही कहा कि ऐसा करिए, 75 तो आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, 25 आपने हमें कहा करने के लिए, आप ऐसा करिए 25% भी आप दे दीजिए हमें सॉफ्ट लोन पे, बहुत ही आसान शर्तों पर, बहुत ही कम इंटरेस्ट में हमें दे दीजिए, हम लौटा देंगे आपको। हमारे यहाँ हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट लगेगा, इलेक्ट्रिसिटी बनेगी, उसको हम बेचेंगे, हमारे यहाँ और इन्वेस्टमेंट होगा, हम आपके पैसे वापस कर देंगे। तो इसके बाद चाइना ने जब ये Nepal ने रिक्वेस्ट करी है तो चाइना ने उस पर कोई रेस्पॉन्स नहीं दिया। तो यानी कि वो जो बात थी कि हम तो आपके साथ हैं ही हैं, अब जब फाइनली कहा कि अब कितने साथ हो, तो इस वाले एंगल पे वो रेस्पॉन्स नहीं कर रहे। क्यों? चाइना को लगता है कि अनवायबल फाइनेंशियल ऑप्शन हो जाएगा, तो इस वजह से इस प्रोजेक्ट में हो रहा था मेजर डिले।
अब इसके बाद लास्ट ईयर, क्योंकि ये तो मैं 2015 से लेकर आपको 21 तक की बात बताई, 20 तक की बात बताई। Last year Nepal has sign deal with India to build 1800 megawatt hydro power project. अब फाइनली India के साथ वो डील और ज्यादा क्लोज हो गई कि अब हम India सपोर्ट करेगा। अब India क्यों करेगा? India ने Nepal से कहा, भूटान की स्टोरी सुनी आपने? Nepal ने कहा भूटान तो पड़ोस में है, स्टोरी बताइए आप क्या। तो India ने कहा भूटान ने अपने आप को इकोनॉमिकली बहुत स्ट्रांग किया पिछले कुछ सालों में, पता है कैसे? Nepal ने कहा कैसे? वो ऐसे क्योंकि हमने इन्वेस्ट किया उनके हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट में, और हमने उनको कहा कि हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट में भी हम इन्वेस्ट करेंगे और फिर आपसे वो इलेक्ट्रिसिटी भी खरीदेंगे हम, तो आपको पैसा भी मिलेगा। तो यानी कि हाइड्रो पावर में इन्वेस्ट होगा, फिर आप हमें उसको बेचेंगे, आपको पैसा मिलेगा, उस पैसे को आप अपने देश की तरक्की पर खर्च करिए। तो भूटान के, भूटान के बेसिकली, अ, इकोनॉमिक स्टेटस के इंप्रूवमेंट में हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स और India का इस इलेक्ट्रिसिटी को परचेज करना ये एक इंपॉर्टेंट पिलर रहा है। तो Nepal से कहा कि आप भी ऐसा ही करिए, इधर उधर भटकिए मत। तो ऐसे में Nepal ने कहा चलो ठीक है, फिर हम ऐसा करते हैं, most of this power will be exported to India and इस प्रोजेक्ट में वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट बैंक भी फंडिंग कर रहे हैं। अब अगर आपको लग रहा होगा कि यार ये जो चाइना है ये Nepal में इन्वेस्ट कर रहा है, तो जरा इस डेटा को जरा देख लीजिए। Chinese investment in South Asia have largely been the energy and transport sector. ठीक है, सबसे ज्यादा साउथ एशिया की बात करूं, सबसे ज्यादा चाइना ने इन्वेस्ट किया पाकिस्तान में, और सेकंड नंबर में पता कहां किया है? India में। जिस Nepal को अभी आप तक, अभी तक आप गलत मान रहे थे कि चाइना से इन्वेस्ट क्यों करवा रहे हो, जरा इसका नंबर देखिए। India के बाद बांग्लादेश है, फिर श्रीलंका है, फिर Nepal है। और अगर आप एनर्जी और ट्रांसपोर्ट सेक्टर को ही कंपेयर करें तो ये है देखिए एनर्जी सेक्टर में चाइना का इन्वेस्टमेंट India में, और ये है एनर्जी सेक्टर में Nepal में इन्वेस्टमेंट चाइना का। और अगर ट्रांसपोर्ट देखना चाहते हैं तो ट्रांसपोर्ट में इन्वेस्टमेंट चाइना का India में, और यह है ट्रांसपोर्ट का इन्वेस्टमेंट Nepal में चाइना का। तो यानी कि India में चाइना का इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी Nepal से बहुत ज्यादा है, राइट? क्यों है? अरे India का साइज भी तो आप देखिए ना Nepal के कंपैरिजन में, एवेन्यूज देखिए इन्वेस्टमेंट के, कितनी सारी जो कंपनीज हैं जिसको आप इंडियन मानकर बैठे हैं, लगातार यूज कर रहे हैं, उनके पीछे की फंडिंग तो देखिए। अलीबाबा, पेटीएम, जरा सर्च करके देखिएगा तो कितने सारे सेक्टर्स में, टेक्नोलॉजीज का एग्जांपल मैंने आपको दिया, कितने सारे सेक्टर्स में चाइना बेस्ड कंपनीज का इन्वेस्टमेंट है। The financial closeness between China and Nepal, however, it is going to compromise India's security architecture. कारण अभी तक हमें पता है कि भाई Nepal को हम ज्यादा सहूलियत देते आए हैं, हम और ज्यादा उसके बेटर भविष्य के लिए काम करने के लिए तैयार हैं। लेकिन अगर वो चाइना से ये फंडिंग लेने लग जाए सस्टेनेबल वे में, तो ऐसे में उसकी डिपेंडेंस India पर हो जाएगी कम। और अगर Nepal की डिपेंडेंस India पर हो गई कम, तो ये रिश्तों का सीधा सा समीकरण है। अगर आपकी जरूरत नहीं तो फिर हम कहीं और भी देख सकते हैं, और कहीं और देख लिया तो जाहिर सी बात है प्रॉब्लम हो जाएगी। स्पेशली चाइना को जरूरत है Nepal की ऑन तिब्बत रेफ्यूजी इशू, क्योंकि considerable number of Tibetan refugees are living in India. Dalai Lama का इशू, करमापा का इशू अभी भी जग जाहिर है, राइट? तो ऐसे में वो चाहता है कि Nepal चाइना की तरफ से बोले against India on this Tibetan issue. अब जरा Nepal का आर्ग्यूमेंट देखते हैं on this Indo Nepal border. काला पानी इशू के बारे में हम बात करें जो कुछ टाइम पहले चर्चा में आया था। यह है जगह वो काला पानी। हुआ क्या, जब जम्मू कश्मीर को हमने बाइफर्केशन किया, दो यूटीज बन गई, जम्मू कश्मीर लद्दाख, तो उसके बाद एक नया पॉलिटिकल मैप रिलीज हुआ। तो उस पॉलिटिकल मैप में जाहिर सी बात है India का पार्ट है, इसको एज इट इज दिखाया गया। Nepal की पार्लियामेंट ने कहा ये तो गलत है, उन्होंने कहा कि ये एरिया तो हमारा है। अब ये डिबेट शुरू हुई कि आपका कैसे है। तो हालांकि ये एरिया India का है, India इसको यूज करता है, यहाँ से काला पानी से लिपुलेख तक एक रोड भी कंस्ट्रक्ट हो रही है, और आज की नहीं हो रही है, उससे पहले से हो रही है मानसरोवर यात्रा के लिए। लेकिन फाइनली अब Nepal की सरकार ने कहा कि नहीं नहीं ये रोड तो गलत है। तो वो पहले से हो रही थी, तो पहले से क्या उनको नहीं पता था? पता था, लेकिन अभी ऐसा क्यों इशू उठा? इसमें एक रीजन चाइना को कहा जाता है, क्योंकि चाइना ने कहा कि अब इस इशू को उठाओ, बॉर्डर डिस्प्यूट को उठाओ। तो ये है क्या? अभी मैंने आपको पिछली जब शुरुआत की थी वीडियो की तो उसमें कहानी बताई थी treaty of Sugauli, right, Anglo Nepal war, right. Treaty of Sugauli के तहत मैंने आपको बताया कि गढ़वाल कुमाऊं रीजन जो पहले Nepal के पार्ट थे वो ब्रिटिश India का पार्ट बने। तो ऐसे में ये ट्रीटी ये साइन हुई कि काली रिवर से इस साइड का पार्ट ये Nepal माना जाएगा और काली रिवर से ऊपर का पार्ट, वेस्टर्न वाला पार्ट, वो ब्रिटिश India माना जाएगा। उसी ट्रीटी को हमने आगे कंटिन्यू करा। Nepal का कहना है कि काली रिवर यहां से शुरू होती है, उसका ओरिजिन लिम्पियाधुरा के इन हिली एरियाज में है। India का कहना है नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है, काली रिवर का नाम काली रिवर काला पानी की वजह से पड़ा, और ये तो कहीं छोटी छोटी ट्रिब्यूटरीज हैं, तो आप ट्रिब्यूटरीज के मेन मेन रिवर कैसे मान सकते हैं? तो इस वजह से जो एरिया है Nepal का वो इसी तरफ है, यही माना जाएगा। तो इस पर यह डिस्प्यूट अभी बना हुआ है। हालांकि वीडियो के लास्ट में हम ये भी बात करेंगे कि अगर Nepal, चाइना और India की डायनेमिक्स से क्वेश्चन आता है, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, तो उस पर आप क्या सोल्यूशन दें इन इश्यूज पर भी, ठीक है, उस पर भी हम बात करेंगे। अब देखिए, काठमांडू यूनिवर्सिटी के ही प्रोफेसर हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर मिस्टर उद्धव, उनका ये कहना है कि जब ये ब्लॉकेड हुआ तो उसके बाद Nepal ने सोचा कि चाइना से हमें बहुत ज्यादा हेल्प मिल जाएगी अब, लेकिन उतनी ज्यादा हेल्प मिली नहीं चाइना से। क्यों नहीं मिली? इसका एक रीजन ये भी बताया जाता है कि अगर कहीं पर कोई देश पहले दूसरे देश के साथ ज्यादा अलाइन रहा हो, जैसे India के साथ, और अभी क्राइसिस बिल्डअप हुआ हो, तो इमीडिएटली उस क्राइसिस को डिफ्यूज नहीं करना चाहिए।
पॉलिटिक्स कहती है। क्यों? पहले उस क्राइसिस को बनने दो, फिर उनको पता लगे कि कितना ज्यादा जरूरत है आपको चाइना की, और उसके बाद फिर हम धीरे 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 सपोर्ट करेंगे, राइट। तो जैसे, अ, मैकियावेली एक थिंकर है, इटालियन रियलिस्ट थिंकर, उनका कहना है कि प्यार जो है ना वो टुकड़ों में होना चाहिए, एकदम ज्यादा प्यार कर दिया तो वैल्यू कम हो जाएगी, तो रियलिस्ट थिंकिंग है। खैर, China is Nepal important development partner, और किन एरियाज में चाइना, अ, बेसिकली, अ, इन्वेस्ट कर रहा है जरा देखिए, कुछ कोई तो एरिया बचा नहीं है, जरा देखिए, power development, communication, agriculture, technology, education, culture, tourism, aviation, capacity building, health, people. कहने का मतलब है चाइना कह रहा है जो भी आपको चाहिए आपके देश की तरक्की के लिए हम हैं, लेकिन किन कंडीशंस पर हैं वो मुद्दे की बात है, right. China hands over 40,000 corona virus test kit, लेकिन India भी कहां पीछे था, हमने वन लाख, मतलब वन लाख नहीं वन मिलियन यानी कि 10 लाख हमने कोविड वैक्सीन दी, वैक्सीन मैत्री हमारा चल रहा था। अब देखिए चाइना ने क्या करा, बीआरआई बहुत ही, अ, यू कैन से क्रिटिसिज्म हो रहा है, debt trap, debt trap diplomacy बताई जा रही है चाइना की, राइट, कि भाई बीआरआई के थ्रू वो कहीं कहीं देशों की सोवरेनिटी को कॉम्प्रोमाइज करा रहा है। तो चाइना ने अब नया गेम खेला, चाइना ने इसके आसपास का नैरेटिव को चेंज किया, यानी कि लोग बीआरआई को पॉजिटिव माने। तो चाइना ने नाम दिया हेल्थ सिल्क रोड है ये। चाइना ने कहा कि भाई ये कोविड क्राइसिस जब हुआ तो ऐसे में आपको एसेंशियल मेडिकल सप्लाईज चाहिए थी, तो अगर चाइना की रोड्स को आपने सपोर्ट करा, इन इंफ्रास्ट्रक्चर, अ, प्रोजेक्ट्स में आप हमारे साथ आए, तो ऐसे में आपको और फायदा होगा हेल्थ सेक्टर को। और जाहिर सी बात है जब आदमी कोविड क्राइसिस में है तो ऐसे में कोई हेल्थ सेक्टर को प्रमोट करने की बात करे तो उसकी तरफ एक पॉजिटिव कनोटेशन जाता है। हेल्थ इज अंडर रेटोरिक, तो हम इसको कहेंगे कि रेटोरिक है उनका, और कह रहे हैं कि हम फाइव जी ड्रोन्स के थ्रू भी मेडिकल सप्लाईज कराएंगे और इसके आसपास भी हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड हो जाएगा, तो इस वजह से आप बीआरआई को सपोर्ट कीजिए। तो चाइना का ये बीआरआई प्रोजेक्ट है, Nepal इसके साथ है, India इसके साथ नहीं है, राइट। लेकिन हमें यह भी ध्यान रखना होगा कि ये प्रोजेक्ट Nepal की मार्केट को नहीं सपोर्ट करेगा, चाइना की मार्केट को सपोर्ट करेगा, क्योंकि कनेक्टिविटी हो गई तो क्या Nepal का मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर इतना ज्यादा मजबूत है कि वो चाइना की मार्केट को पेनिट्रेट करेगा? नहीं, लेकिन चाइना का मार्केट इतना मजबूत है कि वो Nepal की मार्केट को कैप्चर और फर्दर कर लेगा। और Nepal को यहां पर एडवाइस ये दी जा सकती है कि आप सीखिए इन देशों से, इन देशों ने उधार लिया था जैसे आप लेना चाह रहे थे, और उसके बाद डेट ट्रैप में ये फंस गए देश और इनकी सोवरेनिटी कॉम्प्रोमाइज हो रही है, इकोनॉमिक क्राइसिस इनके यहाँ बने हुए हैं। मिलेनियम चैनल कॉर्पोरेशन ये एक यूएस गवर्नमेंट का सोल्यूशन है। Nepal को कहा कि भाई आप चाइना से इतना उधार लेकर क्यों उसकी तरफ टिल्ट हो रहे हो, फॉरेन यूएस, हम फॉरेन एड देते हैं आपको 500 मिलियन डॉलर की, जिससे कि काठमांडू की डिपेंडेंस चाइना पर क्या हो सके, कम हो सके। तो यानी कि ये एक तरीके से इसको स्टेबिलिटी लाने का एक तरीका है। अब आपने चाइना के बारे में तो सुना, वो trans Himalayan, right, Kerung to Kathmandu. अब India का जरा कनेक्टिविटी देखिए, यह है India और Nepal की कनेक्टिविटी, नेटवर्क देखिए कितना है। अगर काठमांडू को कुछ एक्सपोर्ट करना होता है तो पोर्ट के थ्रू कोलकाता पोर्ट से जाता है और ये हमारी कनेक्टिविटी है। तो connectivity is a strength. India's land route and ports, India is also Nepal largest trade and job market. तो इस वजह से India is important for Nepal, you can not sideline India at any cost. China too can obtain optimum potential. जैसे चाइना जो इंफ्रास्ट्रक्चर पे खर्च करना चाह रहा है ना, उसका भी उसको बेनिफिट तब तक नहीं होगा जब तक कि चाइना इस इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड करके इसका इस्तेमाल इंडियन मार्केट से कनेक्ट कर, करने में ना कर पाए। यानी कि चाइना करेगा क्या, इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर Nepal में लाएगा, फिर Nepal में अपने बेस बनाएगा कंपनीज के और वहां से फिर India में अपने प्रोडक्ट्स को बेचेगा। तो अगर ये चाइना कर रहा है तभी जाके इसके इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट से इसका जो कॉस्ट बेनिफिट है वो निकलेगा। For long period in history China treated Nepal as near barbarian. इतिहास में तो वो Nepal को मानता रहे तो बारबेरियन लोग हैं, इनको स्टेबल रखना जरूरी है क्योंकि हम पेरिफेरी पे स्टेबिलिटी चाहते हैं। लेकिन पिछले कुछ समय में अब Nepal की तरफ उसका रुख चेंज हुआ है। अब वो मानता है कि साउथ एशियन पॉलिटिक्स में Nepal is important. China is very sensitive about ensuring stability and security in Tibet, तो इस वजह से भी वो चाहता है कि Nepal उसका एक एलाय बनकर रहे तिब्बत के लिए। देखिए ये Nepal है और ये पूरा एरिया तिब्बत है। अब अखिलेश उपाध्याय जो कि Nepal बेस्ड जर्नलिस्ट हैं, वो कहते हैं कि देखो Nepal और चाइना की रिलेशनशिप में आप डायकोटॉमी मत मानिए, विरोधाभास मत मानिए, इसके बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव इंप्लीकेशन भी होंगे Nepal की इकोनॉमी पर, तो Nepal को उसकी ज़रूरत है। Chinese defence minister and state counsellor, अब यहां पर पॉस्चरिंग देखिए, चाइना के डिफेंस मिनिस्टर पहुंचते हैं Nepal में और उसी के दो दिन, दिन के गैप पर फिर इंडियन फॉरेन सेक्रेटरी जो मिस्टर हर्ष सिंगला थे पुराने वाले, वो पहुंचते हैं और दोनों की प्रायोरिटीज देखिए। यहां पर इंडियन साइड से हमारे फॉरेन सेक्रेटरी कहते हैं कि भाई हम बॉर्डर मैकेनिज्म पर हम आपको, आपके साथ क्लोज कोऑर्डिनेशन चाहते हैं, हम जो आपके साथ ऑलरेडी ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स हैं उनको फास्ट करना चाहते हैं, जो अटके हुए प्रोजेक्ट हैं उनको क्लियर करना चाहते हैं, साथ में पोस्ट पेंडेमिक रिकवरी में भी हम आपका सपोर्ट करना चाहते हैं। तो यानी कि बीपीपी, ये तीन पिलर थे इस मीट के, ठीक है। अब रोचक बात यह है, अब जरा चाइनीज देखिए, जब चाइनीज साइड आई तो चाइनीज साइड भी इन तीन पिलर्स पे ही बात कर रही है, यानी कि बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर, बॉर्डर मैकेनिज्म और प्रोजेक्ट्स और आपका पोस्ट पेंडेमिक। तो यानी कि जहां जहां चाइना खड़ा है वहां पर जिस मुद्दों पर वो उनसे साथ कोऑर्डिनेट करना चाह रहा है, हम भी उसी मुद्दे पर उसको काउंटर करना चाह रहे हैं। पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना के साथ Nepal ने टाई अप किया और Nepal ने कहा कि हम तो वन चाइना पॉलिसी में बिलीव करते हैं, यानी कि हम ताइवान को अलग नहीं मानते, Taiwan people Republic of China का ही पार्ट है। साथ में Nepal ने एश्योरेंस दिया कि हमारे एरिया को कभी भी चाइना के खिलाफ नहीं यूज किया जाएगा। तो यानी कि एक इंडिकेशन है कि China and Nepal are actually coming further closer. 2020 की बात है ये। It is believed that Nepal skipped Indo Nepal military. अब देखिए बिम्स्टेक समिट हुई और उसमें इंडिया मिलिट्री की एक ड्रिल होनी थी, लेकिन Nepal ने उसको मिस कर दिया। आपको नहीं लगता ये एक इंडिकेशन है? ये कहा जा रहा है कि ये एक तरीके से चाइना का इंडिकेशन था कि भाई देखो Nepal हमारे साथ है और जो तुम सोच रहे हो साउथ एशियन लीडरशिप को अपने अंडर लेने का, आप ऐसा नहीं कर पाओगे। You can not be a leader of South Asia because अब धीरे धीरे ये साउथ एशियन नेशंस के साथ हम अपनी टाई अप ज़्यादा बेटर कर रहे हैं। India has exerted pressure कि भाई जो मधेशी पॉपुलेशन है जिनका ओरिजिन India है, ये आपके जो वहाँ के पॉलिटिकल सिस्टम है उसके साथ आप अलाइन नहीं कर पा रहे हो, तो इनके हकों की रक्षा होनी चाहिए। Since Nepal acts as a buffer, अब देखिए जब सोल्यूशन वाली बात आएगी, कंक्लूजन वाली बात आएगी, तो ध्यान रखेंगे कि भाई ये बफर है तो ऐसे में स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट है, तो स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट है तो we can not actually lose Nepal at any cost. India must refrain from blockades. ये सेकंड आप एक सोल्यूशन दे सकते हैं कि जैसे 2015 में ब्लॉकेड हुआ तो उसका एक नेगेटिव इंपैक्ट हुआ, not just in India and Nepal relation from government per se, basically citizens पर भी नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा Nepal के, राइट? और हम अपनी सॉफ्ट पावर को नहीं लूज कर सकते। India should be the enabler for the Nepalese people, तो we should act as a bridge rather than a blockade. तो ये लाइन आप यूज कर सकते हैं आपके आंसर में, मजा आ जाएगा। और हम चाहते हैं कि जो Nepal है वो लैंड लिंक्ड कंट्री बने, नॉट लैंड लॉक्ड। लॉक का मतलब है डिपेंडेंस, लैंड लिंक्ड का मतलब है कोई दिक्कत नहीं है, हमारा लैंड भी है आपके ट्रेड को बढ़ाने के लिए, राइट? तो इस तरीके से रिश्तों को मजबूत किया जा सकता है। साथ में India should actually stop looking Nepal from purely security perspective. जैसे प्रोफेसर एस डी मुनि जो india nepal relations के विशेषज्ञ हैं, वो कहते हैं कि India को हमेशा अपना हैंड पैनिक बटन पे नहीं रखना चाहिए कि जहां पर भी India और जहां पर भी Nepal और चाइना क्लोज आए तो India को लगता है कि इसके साथ ही कुछ गलत होने वाला है। तो प्रोफेसर एस डी मुनि कहते हैं ऐसा नहीं करना चाहिए, Nepal भी अलग देश है तो उसको भी कुछ फ्लेक्सिबिलिटी देनी चाहिए, ठीक है। लेकिन दूसरी तरफ जो दूसरे पर्सपेक्टिव वो ये कहते हैं कि फ्लेक्सिबिलिटी तो हक है Nepal का, लेकिन जहां पर India के इंटरेस्ट को कॉम्प्रोमाइज करने की बात आएगी, सिक्योरिटी कॉम्प्रोमाइज होने की बात आएगी, तो वहां पर तो हमें स्ट्रॉन्ग स्टैंड लेने पड़ेंगे, और अभी नहीं लेंगे तो आगे ज्यादा चाइना बढ़त बना लेगा। तो इस पर डाइवर्स पर्सपेक्टिव मिलते हैं, लेकिन हमें फिर भी एक बैलेंस यहां पर बनाना पड़ेगा। ऐसा नहीं मानना पड़ेगा कि एक जीरो सम गेम है कि कुछ भी अगर Nepal और चाइना के बीच में बेहतर होता है तो उसका मतलब हमारी हार ही है, ऐसा जरूरी नहीं है। ये भी एक पर्सपेक्टिव यहां पर है। India should negotiate diplomatically to resolve this boundary dispute. जो हमने काला पानी इशू की बात करी, तो हम एग्जाम्पल सेट कर सकते हैं कि देखो बांग्लादेश के साथ भी बाउंड्री डिस्प्यूट थे, रिजॉल्व हुए पीसफुली, तो ऐसे Nepal के साथ भी हो जाएंगे, तो डिप्लोमेटिकली हमें करना चाहिए। India should maintain a policy of keeping away from internal matters. Internal matters से बाहर रहें, क्योंकि इंटरनल मैटर्स में अगर हम होते हैं तो वो बेसिकली Nepal की पॉलिटिक्स पर एक हर एक सेक्शन Nepal की पॉलिटिक्स का वो India के अगेंस्ट हो जाता है, तो इस वजह से इंपॉर्टेंट है। तो आई थिंक अब ये इशू आपके दिमाग में बिल्कुल क्लियर होगा, और अगर आपको ये अच्छा लगा और आपको लगता है ये दूसरों के काम का है तो आप शेयर भी कर सकते हैं। ये इंस्टाग्राम हैंडल है, अगर आपका कभी कोई डाउट होता है I will be more than happy to help you out. See you.